अगर आपका Tarot Occult में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर main main topics, each and everything related and connected to tarot इस कोर्स में कवर्ड है। और कार्ड्स के मीनिंग में आपको इस तरीके से समझाती हूँ कि एक इंस्टेंट कनेक्ट आप अपने कार्ड्स के साथ महसूस करते हैं, आपको कार्ड्स के मीनिंग्स लर्न करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप प्रोफेशनल Tarot कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर Tarot Reading में बना सकते हैं, वो भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Pick a card Reading. इस बारी की Pick a card Reading का टॉपिक है urgent Message For You. तो जो भी सिचुएशन हमारी लाइफ में हो, हम हमेशा ही जिन भी God को मानते हैं या फिर Universe की तरफ से हमारे लिए क्या Message है उसको जानना चाहते हैं। तो खासकर अगर कोई सिचुएशन है जिसमें आप बहुत परेशान हो रहे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि भाई आप क्या करें, क्या आपका डिसीजन होना चाहिए, क्या एक्शन इनिशिएटिव्स होने चाहिए, तो, तो ये रीडिंग आपके लिए बहुत बहुत यूज़फुल रहेगी। और अगर नहीं है तो भी Universe आपको क्या Message देना चाहते हैं, क्योंकि कितनी बारी हम अवेयर नहीं होते हैं कि नेक्स्ट क्या हो सकता है और जो भी हम कर रहे होते हैं शायद वो सही नहीं होता है या फिर हम सही डायरेक्शन में नहीं जा रहे होते हैं। तो जो भी सिचुएशन हो, इस रीडिंग में जिन भी God को आप मानते हैं या फिर से मैं कहूँगी Universe आपको क्या Message देना चाहते हैं, उनके लिए क्या Guidance है, उसको आप जान सकते हैं। और इसी चीज़ को जानने के लिए आपने इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना है। पाइल चूज करने के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is birth month. सबसे पहले इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देखते हैं। तो फर्स्ट पाइल में हमारे पास ग्रीन कलर की बॉल है एंड सेकेंड पाइल में हमारे पास जिनी का लैम्प है, थर्ड पाइल में हमारे पास Candle Stand है। तो अगर आप इंट्यूटिवली चूज़ करना चाहते हैं, आपने आंखें बंद करनी है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, अगर कोई सिचुएशन है जिसमें आपको पहले से ही नहीं समझ में आ रहा कि भाई आप क्या करें, तो आप बहुत क्लियरली उस सिचुएशन को विजुलाइज करें, उस सिचुएशन के बारे में सोचें। और अगर नहीं है तो सिंपल जिन God को आप मानते हैं आप उनका ध्यान कर लें। और जैसे ही आप आंखें खोलेंगे, जो भी पाइल, जो भी ऑप्शन आपको सबसे पहले दिखेगा, आपने उसको चूज़ कर लेना है। और देखिए, हम कंफ्यूज तभी होते हैं जब हम लॉजिकली ऑप्शन को चूज़ करने की कोशिश करते हैं। जब जो पाइल हमें सबसे पहले दिखता है हम उसको चूज़ कर लेते हैं, या फिर जो हमें ऑप्शन सबसे पहले दिखता है उसको हम सेलेक्ट करते हैं, तो हम कंफ्यूज नहीं होते हैं। और अगर फिर भी आपको इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट लगता है तो आप बर्थ मंथ के हिसाब से पाइल को चूज़ कर सकते हैं। जिन भी लोगों का बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए Pile 1 है, यानी कि आपके लिए ग्रीन कलर की क्रिस्टल बॉल है। और अगर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए Pile 2 है, यानी कि जिनी का लैंप आपके लिए है। और अगर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए Pile 3 है, यानी कि Candle Stand आपके लिए है। और I hope कि आपने पाइल चूज़ कर लिया है। अगर नहीं किया है तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile. ये एक timeless reading है, तो जब भी, भी ये सवाल आपके मन में आता है, ये रीडिंग आपके सामने आती है, तो इस रीडिंग में आपके सवाल का जवाब आपको मिल सकता है। तो चलिए जी, आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। और अगर आपने Pile 1 यानी कि ग्रीन क्रिस्टल बॉल को चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी मंथ में होता है, ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 1 की कार्ड्स क्या कहते हैं। Universe की तरफ से, जिन भी God को आप मानते हैं उनकी तरफ से आपके लिए क्या Message है, क्या Guidance है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सिचुएशन, कोई सर्कमस्टांसेस हैं जिनमें आप Universe की Guidance, Universe का Message चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई भी सिचुएशन नहीं है। तो जो भी आपकी लाइफ में हो रहा हो, यहाँ पर हम सिंपली देख रहे हैं कि अगेन Universe या जो भी God को आप मानते हैं वो आपको क्या कहना चाहते हैं। तो देखिए, सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the marrying maiden and conditioning. और ये कार्ड्स कहते हैं कि जो भी अभी आपकी लाइफ में चल रहा है, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है, कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट हो सकता है। इनफैक्ट देखिए, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस, लाइफ के एरिया सबके लिए डिफर करेंगे। यहाँ पर कंडीशनिंग का कार्ड कहता है कि आप अपने ट्रू पोटेंशियल को नहीं यूटिलाइज कर रहे हैं। इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें लॉयन शीप के बीच में रह रहा है, और इसके कार्ड के पीछे की स्टोरी है कि ये जो लॉयन है ना, ये शीप के साथ पला बड़ा है और कहीं ये भूल चुका है कि इसके अंदर कितनी पावर है, कितनी पोटेंशियल है। एक दिन जब ये तालाब के पास जाता है और तालाब में अपनी रिफ्लेक्शन यानी कि अपने चेहरे को देखता है, तब इसको पता लगता है कि अरे भाई ये तो लॉयन है, इसके अंदर तो बहुत पावर है, बहुत पोटेंशियल है। तो इसी तरीके से जो भी आपके you know किसी स्पेसिफिक लाइफ के एरिया में रह रहा है या फिर ओवरऑल ही कहीं आप थोड़े से सबमिसिव हो रहे हैं, थोड़े से टिमिड हो रहे हैं, यानी कि आप अपनी आइडेंटिटी को नहीं रियलाइज़ कर पा रहे हैं, नहीं पहचान पा रहे हैं। आप सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को इतना ज़्यादा मोल्ड कर रहे हैं कि आपको लगने लग रहा है कि बस यही पॉसिबल है, बस यहीं तक हो सकता है, आप शायद you know इसके बियॉन्ड जा नहीं सकते हैं। तो कहीं एक लिमिटेशन, रिस्ट्रिक्शंस आप अपने लिए तय कर रहे हैं या फिर बहुत एक लिमिटेड रिस्ट्रिक्टेड तरीके से रह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप अवेयर हैं, ज़्यादातर मुझे दिखता है कि आप अवेयर ही नहीं हैं कि आप कैसे सर्कमस्टांसेस के हिसाब से अपने आप को ढाल रहे हैं। और फिर से कहूँगी, आपके अंदर जो एक पावर है, जो एक पोटेंशियल है, उसको आप नहीं पूरी तरीके से यूटिलाइज कर रहे हैं। अब देखिए द मैरिंग मेडन का कार्ड भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि शायद you know आपकी लाइफ में कोई स्पेसिफिक इंसान है या फिर ओवरऑल ही जो भी लोग हैं आपको वो एक रिस्पेक्ट, वो एक अथॉरिटी नहीं दे रहे हैं, आपको बहुत कैजुअली ले रहे हैं, आपको बहुत फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। और अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो मैं हमेशा यही कहती हूँ कि सामने वाला हमें कैसे ट्रीट करता है ये काफ़ी हद तक हमारे ऊपर डिपेंड करता है। यानी कि जब एक बारी वो हमें अच्छे से ट्रीट नहीं करते हैं और हम उनको कम्युनिकेट नहीं करते हैं, देखिए ज़रूरी नहीं होता कि हम उनको गुस्से से कहें या हम लड़ाई करें, हम बहुत सारे हमारे पास तरीके होते हैं उनसे उनको ये बता सकते हैं, ये एक्सप्रेस कर सकते हैं कि भाई we don't like this and we are not going to tolerate. बहुत लविंगली, बहुत कंपैशनेटली हम ऐसा कर सकते हैं। जब हम ऐसा करते हैं तो फिर वो नेक्स्ट टाइम अलर्ट रहते हैं, वो हमें उस तरीके से नहीं ट्रीट करते हैं। और अगर फिर भी उन्हें नहीं समझ में आ रहा तो हम अपना कम्युनिकेशन, अपना इंटरेक्शन उनके साथ बिल्कुल मिनिमम रखें, क्योंकि मुझे पता है कई बारी हमारे बहुत क्लोज सर्कल के लोग होते हैं जिनको हम नहीं अवॉइड कर सकते, लेकिन हम उनके साथ अपनी इंटरेक्शंस को मिनिमम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस चीज़ का ख्याल आप नहीं रख रहे हैं, शायद किसी लेवल पे आप अलाउ कर रहे हैं कि लोग आपको डिसरिस्पेक्ट करें या फिर लोग आपको कैजुअली लें, लोग आपको फॉर ग्रांटेड लें। एंड यहाँ पे देखिए फ्लावरिंग का कार्ड भी कहता है कि आपको अपने ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है, अपने आप को ब्यूटीफाई करने की ज़रूरत है, अपनी you know एक फिज़िकल लेवल पे या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड ग्रोथ और प्रोग्रेस पे अगेन मैं कहूँगी अटेंशन देने की ज़रूरत है, फिज़िकल हेल्थ पे फोकस करने की ज़रूरत है। एंड यहाँ पे देखिए टर्निंग इन एंड पोस्टपोनमेंट के कार्ड्स कहते हैं कि शायद आप चीज़ों को ना प्रोक्रास्टिनेट कर रहे हैं, आप डिले करते जा रहे हैं, आप चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं, आप अपफ्रंट होके चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, कहीं आप बैक सीट ले रहे हैं। जितना एक एक्शन इनिशिएटिव्स आपको इस सिचुएशन में अपने गोल, अपने मकसद के लिए, अब यहाँ पे गोल मकसद सबके लिए डिफर कर सकता है, कुछ के लिए रिलेशनशिप से रिलेटेड, पार्टनरशिप से रिलेटेड, सॉरी पार्टनरशिप बिजनेस में हो सकती है और पर्सनल लाइफ में आपके लाइफ पार्टनर हो सकते हैं, या फिर you know कोई भी हो सकता है, आपके बच्चे हो सकते हैं, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं।
उनसे रिलेटेड जो एक अपने लिए स्टैंड लेने की ज़रूरत है या फिर जो एक एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है वो आप नहीं ले रहे हैं। और कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए हो सकता है कि अगेन जो एक एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है, अपने लिए स्टैंड्स लेने की ज़रूरत है, आप नहीं ले रहे हैं। फिर से देखिए the marrying maiden के कार्ड को देखें तो जो फिगर हैं उनके आसपास चेन बंधी हुई हैं, तो कहीं अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, लिमिट कर रहे हैं। And most of the times या एट टाइम्स हमें इस चीज़ का एहसास ही नहीं होता है कि हम खुद ही अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। हम एक्सटर्नल फ्रंट में जो चीज़ें हो रही होती हैं उनको ब्लेम करते हैं। हमें लगता है कि, या हम कहते हैं खुद से या अपने लव्ड वन से कि क्योंकि ना ऐसा हो रहा है इसलिए हम ये नहीं कर रहे हैं। एंड ट्रस्ट मी, ये सिर्फ अपने आप को बेवकूफ़ बनाने के तरीके होते हैं। अगर हम ट्रूली कोई चीज़ चाहते हैं तो हम डेफिनेटली उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स ले सकते हैं, नो मैटर what. तरीके बहुत सारे होते हैं। एंड देखिए यहाँ पर a change in the wind का कार्ड कहता है कि कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है, और यहाँ पे बहुत क्लियरली हमने देखा कि आप उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं या फिर खुद पे फोकस करने की ज़रूरत है, नहीं कर रहे हैं, अपने ट्रू पोटेंशियल को नहीं आप यूटिलाइज कर रहे हैं। और यहाँ पे राउंड एंड राउंड का कार्ड कहता है कि चीज़ें ना एक ही तरीके से घूमे जा रही हैं, मतलब नेक्स्ट लेवल पर नहीं जा रही हैं। होता है ना कभी-कभी हम एफर्ट करके अपने आप को थोड़ा सा बाहर निकालते भी हैं, फिर से हम उसी चीज़ में आ जाते हैं। एट टाइम्स अगेन मैं कहूँगी अवेयर होते हैं, एट टाइम्स नहीं अवेयर होते हैं। तो कहीं चीज़ें जिस भी लाइफ के एरिया में गोल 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 एक ही जगह पे घूम रही हैं, आगे नहीं बढ़ रही हैं, तो उस चीज़ पे थोड़ा सा फोकस करने की ज़रूरत है। और फिर से कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है, इस चीज़ में से खुद को बाहर निकालने की ज़रूरत है एंड चेंजेस लाने की ज़रूरत है। यहाँ पे कीपिंग स्टिल का भी कार्ड कहता है कि शायद आप बहुत सारी चीज़ें चुपचाप बर्दाश्त कर रहे हैं, टॉलरेट कर रहे हैं, बहुत कुछ you know again मैं कहूँगी आप टॉलरेट करते हुए, सहन करते हुए दिख रहे हैं। एंड यहाँ पे बाइटिंग थ्रू का कार्ड कहता है कि बहुत ही एसर्टिवली, बहुत ही कॉन्फिडेंटली डिसीजंस, चॉइसेस लेने की ज़रूरत है, कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स अगेन मैं कहूँगी लेने की ज़रूरत है। देखिए इस कार्ड में लिख, लिखा हुआ है take decisive action, restore order, force applied with sensitivity, justice, devotion to a task. तो देखिए कई बारी, कई बारी नहीं मैं कहूँगी, मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम सामने वाले के साथ तो बहुत फेयर रहते हैं, लेकिन इन द प्रोसेस हम खुद के साथ अनफेयर हो जाते हैं, क्योंकि बचपन में हमें सिखाया ही ये गया है कि भाई लोगों के साथ ठीक रहो, which is a very good thing. हमें हमेशा लोगों के साथ अच्छा करना चाहिए, लेकिन एट द सेम टाइम हमें खुद के साथ भी फेयर होना चाहिए, खुद के साथ भी हमें ना तो इनजस्टिस खुद ही करना चाहिए, ना किसी और की तरफ से बर्दाश्त करना चाहिए। कहते हैं ना, जितना गलत किसी के साथ गलत करना होता है उतना ही गलत अपने साथ, इतना ही गलत गलत सहन करना होता है। तो देखिए, अगर आप कुछ भी रॉन्ग को टॉलरेट कर रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं, अपनी आवाज़ नहीं उठा रहे हैं या फिर कॉन्फिडेंटली असर्टिवली एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, तो ज़रूर लें। एंड यस, यहाँ पे देखिए कंप्लीशन का कार्ड कहता है कि जो भी अधूरे काम हैं आपकी लाइफ में उनको आप कंप्लीट करने पे फोकस करें। डीप नोइंग का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा Wisdom के साथ, बहुत ज़्यादा समझदारी के साथ करें, यानी कि इम्पल्सिव ना हो और जोश में होश ना खोएं, बिना सोचे समझे एक्शन इनिशिएटिव्स ना लें, बहुत ही सोच समझ के चीज़ों को अच्छे से इंट्रोस्पेक्ट करें, बहुत ज़्यादा एक you know wisely आपने डिसीजंस लेने हैं, लेकिन बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली आपने डिसीजंस इनिशिएटिव लेने हैं। चीज़ों को आगे पोस्टपोन नहीं करना, क्योंकि मोस्ट ऑफ the times हम क्या करते हैं ना, अच्छा कल करेंगे, अच्छा बाद में करेंगे, अच्छा ये हो जाए ना फिर करेंगे, तो कहीं ना कहीं ना हम शायद उतना करेजियसली चीज़ों को नहीं परस्यू कर पा रहे होते हैं या फिर हम डर रहे होते हैं और हम इसीलिए चीज़ों को आगे पोस्टपोन करते रहते हैं। तो अगर ऐसा भी आप कर रहे हैं तो ऐसा ना करें। एंड पॉइज्ड का कार्ड कहता है कि बहुत ही पीसफुली काम, बहुत ही पीसफुली और बहुत ही कामली जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं वो आप ज़रूर लें, और अगर लेंगे तो आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा, आपको विक्ट्री ज़रूर मिलेगी। तो ये था Pile 1 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने Pile 2 यानी कि जिनी के लैम्प को चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त में से किसी भी मंथ में होता है, ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 2 की कार्ड्स क्या कहते हैं। Universe की तरफ से या फिर जिन भी God को आप मानते हैं उनकी तरफ से आपके लिए क्या Message है। कुछ के लिए हो सकता है कि वाकई में कोई सिचुएशन है, सर्कमस्टांसेस हैं जिनमें आप Universe का Message जानना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई भी सिचुएशन नहीं है। तो जो भी आपकी लाइफ में हो रहा हो, यहाँ पर हम सिंपली देख रहे हैं कि अगेन जिन God को आप मानते हैं या फिर Universe की तरफ से आपके लिए करंट सिचुएशन के लिए क्या Message है, क्या Guidance है। तो देखिए, आपके लिए सबसे पहला या फिर मैं कहूँगी मेन Message यही दिख रहा है, एंडिंग बिगनिंग, यानी कि जो भी आपकी लाइफ में चल रहा है, अगर आपको सर्व नहीं कर रहा है या फिर किसी भी लेवल पे परेशान कर रहा है, आप उसको एंड करें, एक नई शुरुआत करें। क्योंकि अगर ऐसा आपने नहीं किया तो फिर एक सडन एंडिंग बिगनिंग होगी और वो आपको बहुत परेशान करेगी। देखिए, यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड अगेन एंडिंग बिगनिंग की बात करता है। राइडर वैट में ये डेथ का कार्ड है।
तो ये कार्ड फिर से मैं कहूँगी कहता है कि बिल्कुल you know basic level से चीज़ों को एंड कर दें। एक होता है ना कि सरफेस लेवल पे हम एंड करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम उस चीज़ से कनेक्टेड रहते हैं। कहीं ट्रांसफॉर्मेशन और डेथ का कार्ड बिल्कुल स्क्रैच से एंडिंग करने की बात करता है। और यहाँ पे the source का कार्ड भी बहुत ही एंथुजियास्टिकली, बहुत ही एक्साइटेड तरीके से नई बिगनिंग की बात करता है। सोर्स का कार्ड कहीं Universe से कनेक्ट करके जो भी Guidance मिल रही है उसको अप्लाई करके आगे बढ़ने की बात करता है। एंड यहाँ पे रीजनरेशन का कार्ड भी अगेन मैं कहूँगी कि नए सिरे से चीज़ों को शुरू करने की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी कि अगर ऐसा आपने नहीं करा तो थंडरबोल्ट का कार्ड कहता है कि इतना सडनली एंडिंग बिगनिंग होगी कि आप बहुत परेशान होंगे, आपको समझ में ही नहीं आएगा कि ये हो क्या रहा है आपके साथ। तो फिर से देखिए, मोस्ट ऑफ the times क्या होता है ना कि हम पुरानी चीज़ों के साथ इतने अटैच होते हैं कि हमें भी पता होता है कि ये हमें सर्व नहीं कर रही हैं, हमें तकलीफ़ हो रही है, या फिर इनका अब हमारी लाइफ में कोई रेलेवेंस नहीं है, लेकिन हम अटैचमेंट की वजह से या अपने कंफर्ट जोन की वजह से नहीं let go कर पाते हैं। और लाइफ में अगर हम एक चीज़ समझ लें ना कि अगर हमें ग्रोथ और प्रोग्रेस चाहिए तो हमें let go करना ही पड़ेगा। देखिए, बचपन में हमारे शूज़ जो हम पहनते थे, आज अगर हम ज़बरदस्ती उसमें अपना पैर फिट करने की कोशिश करें, सबसे पहली बात तो हमें आएंगे ही नहीं। अगर किसी तरीके से हमने अपना पैर उसमें फिट भी कर लिया तो वो हमें तकलीफ़ देंगे, हमें पेन होगा, हम उस तरीके से चल नहीं पाएंगे, उस तरीके से लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो इसी तरीके से देखिए, मेन Message आप लोगों के लिए है कि आप जो भी लाइफ के एरिया में एंडिंग बिगनिंग करने की ज़रूरत है वो करें, और अगर एंडिंग बिगनिंग हो रही है तो उसके लिए एक एक्सेप्टेंस रखें। यहाँ पे देखिए रिट्रीट एंड प्रोग्रेस के कार्ड भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करते हैं। रिट्रीट का कार्ड कहीं let go करने की बात करता है और प्रोग्रेस का कार्ड कहीं आगे बढ़ने की बात करता है। देखिए रिट्रीट के कार्ड में लिखा हुआ है timely departure, letting go, withdrawal and retirement. तो देखिए टाइमली डिपार्चर बहुत एक मीनिंगफुल Message आपको दे रहा है, क्योंकि क्या होता है ना कि चीज़ें एंड तो होती हैं, लेकिन जब टाइम से हम एंड कर दें तो हमें तकलीफ़ कम होती है। टाइमली डिपार्चर मतलब सही टाइम पे अगर हम उस चीज़ को let go करें तो हम बहुत सारे पेन से खुद को बचा लेते हैं। और प्रोग्रेस का कार्ड कहीं Clarity की भी बात करता है। प्रोग्रेस का कार्ड एक तरीके से सन की एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करता है। जैसे होता है ना, बहुत सारी चीज़ें रात के अंधेरे में दिखती नहीं हैं, हमें समझ में नहीं आती हैं, या फिर हम उनको छुपा भी लेते हैं, हम उनको you know ढक भी देते हैं, लेकिन जब सुबह सूरज आता है, क्रिस्टल क्लियर एक Clarity आती है। हम जितनी भी कोशिश करें हम नहीं छुपा पाते हैं चीज़ों को। तो कहीं ये कार्ड ट्रांसपेरेंसी की बात करता है और ये भी कहता है कि किसी भी चीज़ को आप हाइड ना करें। अब देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस होंगी, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस होंगे और आपकी रीडिंग है तो आप बेहतर समझ पा रहे होंगे कि अगर आप कोई चीज़ छुपा रहे हैं किसी भी अपने लव्ड वन से तो ना छुपाएं, बहुत ही तरीके से या जिस भी तरीके से मैं कहूँगी आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, बता सकते हैं, उसको बताएं। फिर से कहूँगी सबके लिए डिफरेंट चीज़ें रहेंगी। और मॉडेस्टी का कार्ड कहता है कि बहुत एक बैलेंस मेंटेन करें, इम्पल्सिव ना हो, बहुत पेशेंटली, बहुत सब्र के साथ चीज़ों को करें। इस कार्ड में देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। इस कार्ड में लिखा हुआ है कीप इट सिंपल. तो देखिए लाइफ बहुत ही सिंपल है, हम उसको कॉम्प्लिकेट करते हैं। तो कोई भी चीज़ जिसको लेकर आप श्योर नहीं हैं, आपको लगता है खाम खा आप उलझ सकते हैं, खाम खा आप परेशान हो सकते हैं, उसको आप बिल्कुल अवॉइड करें। जितना सिंप्लिसिटी के साथ आप चीज़ों को करेंगे या फिर जितना अपनी लाइफ को सिंपल करेंगे, उतना आप आगे अपनी लाइफ को आसान करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और यहाँ पे फैमिली का कार्ड है और ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि अगर आप अपनी फैमिली को इग्नोर कर रहे हैं, फैमिली पे इतना you know attention नहीं दे रहे हैं, फोकस नहीं दे रहे हैं, तो फैमिली पे आप अटेंशन दें, फैमिली को आप प्रायोरिटाइज़ करें, फैमिली को आप सबसे इम्पॉर्टेंट अपनी लाइफ में मानें। और कुछ के लिए हो सकता है कि फैमिली का सपोर्ट आपके लिए अवेलेबल है। अगर आप किसी भी ऐसी सिचुएशन में जो आपको बॉदर कर रही है, आप किसी भी अपने लव्ड वन, क्लोज वन, और यहाँ पे फैमिली सिर्फ हमारे ब्लड रिलेशन के ही लोग नहीं होते हैं, जो भी बहुत क्लोज होते हैं, जिन पे हम ट्रस्ट कर सकते हैं, जिन पे हम फेथ कर सकते हैं, वो भी एक तरीके से हमारी फैमिली होते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी जो लोग बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपके लिए हमेशा खड़े रहते हैं, आपको हमेशा सपोर्ट करते हैं, हमेशा आपके साथ हैं, क्या होता है ना, मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम उनको फॉर ग्रांटेड लेते हैं, हम उनको कैजुअली लेते हैं, हम उनको उतनी अहमियत नहीं देते हैं और हमें इस चीज़ का एहसास भी नहीं होता है। तो अगर ऐसा कुछ भी आपकी लाइफ में चल रहा है तो यहाँ पर फैमिली का कार्ड कहता है कि उनको प्रायोरिटाइज़ करें, और अगर आप ऑलरेडी उनको प्रायोरिटाइज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर फैमिली के कार्ड का मतलब है कि अगर कोई भी सपोर्ट आपको चाहिए, कोई भी हेल्प चाहिए, आप उनसे कनेक्ट करें, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम हेजिटेट करते हैं, हम हेल्प मांगना तो चाहते हैं लेकिन नहीं मांगते हैं, या इस तरीके का कोई भी सिनेरियो है तो यहाँ पर फैमिली का एक ये मतलब भी है। एंड यहाँ पर देखिए रीजनरेशन मैंने आपको बता दिया कि आप नए तरीके से चीज़ों को शुरू करें। ट्रुथ बी टोल्ड का कार्ड कहता है कि सच से खुद को वाकिफ़ करें, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स ना हम एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं। हमें लगता है कहीं हम हर्ट हो जाएंगे, कहीं हमारा दिल टूट जाएगा, तो हम एक भ्रम में रहते हैं, एक इल्यूजनरी वर्ल्ड में रहते हैं, खुद को बड़ी अच्छी अच्छी बातें बोलते रहते हैं, अपने आप को सच से वाकिफ़ नहीं करते हैं। तो कई बारी हम अनइंटेंशनली ऐसा कर रहे होते हैं और कई बारी हमें पता ही नहीं होता है।
फिर से क्लियर कर देती हूँ, कई बारी हम जानबूझ के सच को अवॉइड करते हैं, सच को जानना ही नहीं चाहते हैं, हम हर्ट हो जाएंगे, और कई बारी हम टोटली अनअवेयर होते हैं कि सच क्या है। दोनों ही सिनेरियो में सच को जानना, सच से खुद को वाकिफ़ करना करंट सिचुएशन में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए। और यहाँ पे प्रोग्रेस के कार्ड में भी इसी चीज़ को मैंने आपको बताया कि जैसे सन जब आता है सुबह रोशनी होती है, एवरीथिंग is crystal clear, तो उस तरीके की एक ट्रांसपेरेंसी रखें। यहाँ पे भी सिचुएशन सबके लिए डिफर करेगी भाई, you know, किस हिसाब से आपको Clarity रखनी है, किस हिसाब से एक सच को मेंटेन करते हुए, सच से खुद को वाकिफ़ करते हुए, सच के रास्ते पे चलते हुए चीज़ों को आपने करना है। एंड यहाँ पर कमिंग टू द एज का कार्ड कहता है कि बहुत सेफ सिक्योर होके ना चलें। अगर कैलकुलेटेड रिस्क, देखिए मेरी बात फिर से आप सुन लें, कैलकुलेटेड रिस्क, मैं ये नहीं कह रही कि आप बिना सोचे समझे रिस्क लें, क्योंकि हम अगर आंखों पे पट्टी बांध के सड़क में चलेंगे तो एक्सीडेंट होगा ही होगा, बट अगर हम देख के दोनों साइड और बहुत ध्यान से रोड को क्रॉस करते हैं तो हम कर पाते हैं। तो इसी तरीके से बहुत कैलकुलेटेड तरीके से जो भी रिस्क लेने की ज़रूरत है वो आप करंट सिचुएशन में ज़रूर लें, बहुत सेफ बहुत सिक्योर होके ना चलें। एंड फाइनल कार्ड को क्रिएट का कार्ड आपको Message देता है कि आपके अंदर वो पावर है, आपके अंदर वो पोटेंशियल है कि जो आप चाहते हैं उसको क्रिएट कर सकें। इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि आपके स्पिरिट गाइड्स, जिन God को आप मानते हैं, वो आपके साथ खड़े हुए हैं और जो आप चाहते हैं उनके साथ मिलके आप उसको क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे कार्ड्स की तरफ से जो भी एक मेन Message था, मैंने आपको बताया कि आपने जो भी एंडिंग बिगनिंग अगर हो रही है तो उसके लिए सरेंडर मोड में रहना है और अगर ज़रूरत है तो उसको आपने ज़रूर करना है। और आप बिल्कुल भी इस चीज़ से ना घबराएं कि जो आप चाहते हैं पता नहीं वो चीज़ आपको मिलेगी नहीं मिलेगी, कहीं आप let go कर देंगे तो पता नहीं आगे आपकी लाइफ में क्या होगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम हमको ये डर लगता है कि भाई अगर हमने ये जो हमारा कंफर्ट जोन है इसको छोड़ा तो आगे हम और परेशान ना होते। यहाँ पे को क्रिएट का कार्ड बहुत क्लियर आपको Message दे रहा है, whatever you want you can create with the help of your spirit guides, with the help of the God you believe in. तो डरें ना, घबराएं ना, बिंदास जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको एंड करें, आगे की तरफ बढ़ें, एक Clarity के साथ बढ़ें, सच को के रास्ते पे चलते हुए आगे बढ़ें। तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
और अगर आपने Pile 3 यानी कि Candle Stand को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है, ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 3 की कार्ड्स क्या कहते हैं। Universe की तरफ से या फिर जिन भी God को आप मानते हैं उनकी तरफ से आपके लिए क्या Message है। कुछ Pile 3 के लिए हो सकता है कि वाकई में कोई ऐसी सिचुएशन है, कोई ऐसी उलझन परेशानी है जहाँ पे आप Universe की तरफ से या अगेन जिन भी God को मानते हैं उनकी तरफ से Message जानना चाह रहे हैं, उनकी Guidance जानना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सिचुएशन नहीं है, तो जो भी आपकी लाइफ में हो रहा हो, यहाँ पर हम सिंपली देख रहे हैं कि करंट आपकी लाइफ में जो भी चल रहा है उससे रिलेटेड Universe या फिर जिन God को आप मानते हैं वो आपको क्या Message देना चाह रहे हैं, उनकी तरफ से आपके लिए क्या Guidance है। तो देखिए, सबसे पहला कार्ड है प्लेफुलनेस, और ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप चीज़ों को बहुत कैजुअली ले रहे हैं, एक इमेच्योर एनर्जीज़ हैं, बहुत ज़्यादा फॉर ग्रांटेड आपने किसी चीज़ को, किसी इंसान को, किसी सिचुएशन को अपनी लाइफ में लिया हुआ है। और ऐसे में देखिए यहाँ पर ये कार्ड आपको कह रहा है कि थोड़ा सा मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें, थोड़ा सा अच्छे से चीज़ों को समझें। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप you know बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर सोच रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, और इस सिनेरियो में ये कार्ड आपको Message दे रहा है कि थोड़ा सा अपने आप को लाइट एंड ईजी रखें, बहुत ज़्यादा टेंशन ना लें, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ना लें। देखिए, ये जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। और बहुत क्लियरली मैंने आपको बताया कि अगर आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं तो ये कार्ड आपको थोड़ा सा रिलैक्स होने के लिए कहता है, थोड़ा सा अपने आप को टेंशन फ्री होने को लिए कहता है, थोड़ा सा you know life को लाइट एंड इजी लेने के लिए कहता है। और अगर आप बहुत ही इमेच्योरिटी के साथ या फिर कैजुअली लाइटली चीज़ों को ले रहे हैं तो ये कार्ड कहता है थोड़ा सा मैच्योरिटी से चीज़ों को लें। अब यहाँ पे दूसरे कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं, Inner Voice and inner truth, और ये दोनों ही कार्ड्स सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि अपनी अंतर्मन की आवाज़ को, अपनी गट फीलिंग को, अपनी Intuition को आप बिल्कुल भी ना इग्नोर करें। मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमें हमारे अंदर की आवाज़ बता रही होती है कि ये ठीक नहीं है, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, या फिर ये ठीक है, हमें ज़रूर इसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेने चाहिए, और हम you know उसको इग्नोर कर रहे होते हैं। और बाद में जब चीज़ें ख़राब होती हैं तो हमें बहुत एक रिग्रेट भी होता है, हम परेशान भी होते हैं कि भाई ये तो मुझे पता था, मैंने उस टाइम पे क्यों नहीं अपने मन की आवाज़ को सुना, मैंने उस टाइम पे जो मेरा दिल कह रहा था, जो मेरी Intuition कह रही थी, मैंने उसको क्यों नहीं फॉलो किया। तो यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि बहुत क्लियर दूसरा Message आप लोगों के लिए है कि अपनी Intuition, अपनी गट फीलिंग को आप बिल्कुल भी ना इग्नोर करें। The creative sharing and revolution के कार्ड्स कहते हैं जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, जिसको आप अचीव करना चाहते हैं, उसके लिए मैसिव एक्शन लें।
इनिशिएटिव्स लें, लीप ऑफ फेथ लें। हो सकता है किसी भी तरीके का अगर रिस्क लेने की ज़रूरत है, रिस्क लें। शेयरिंग का कार्ड कहता है कि अगर किसी के सपोर्ट की ज़रूरत है उनसे कनेक्ट करें, या फिर अगेन मैं कहूँगी ज़्यादा लोगों से मिलें, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करें, अपने व्यूज़, अपने आइडियाज़, अपना थॉट प्रोसेस लोगों से शेयर करें, या कोई भी और चीज़ शेयर करने की ज़रूरत है तो यहाँ पे शेयरिंग का कार्ड सिंपली शेयरिंग का Message देता है, शेयरिंग की आपको एडवाइस देता है, तो आप शेयर ज़रूर करें। कितनी बारी होता है ना, हम चीज़ें अपने तक रखते हैं, हम सल्क करते रहते हैं, अंदर ही अंदर परेशान होते रहते हैं, हम किसी को कुछ कहते नहीं हैं, या फिर जो भी करने की ज़रूरत है हम नहीं करते हैं। तो जो भी आपकी लाइफ की सिचुएशन है, जो भी आपकी लाइफ का सिनेरियो है, उसके लिए यहाँ पे अगेन कहूँगी शेयरिंग का कार्ड शेयर करने के लिए कहता है। और करेज का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा चैलेंजिंग रहेंगी सिचुएशन, यानी कि बहुत लाइट एंड इजी चीज़ें नहीं रहेंगी, आपको एफर्ट करना पड़ेगा, आपको extra you know initiative, extra action भी लेने पड़ेंगे। देखिए करेज का कार्ड कहीं you know ये भी कहता है कि जो भी आप चाह रहे हैं वो इतना आसान नहीं है, उसके लिए बहुत ज़बरदस्त हिम्मत चाहिए, करेजियस एनर्जीज चाहिए, विल पावर डिटर्मिनेशन चाहिए। तो ये कार्ड आपको ये भी Message दे रहा है कि अगर आपने विल पावर रखी, डिटर्मिनेशन रखी, आप घबराए नहीं, आप डरे नहीं और बिंदास होके अपना कर्म किया, अपना एफर्ट किया, तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। Again things are not going to be that easy. और यहाँ पर taming power of the, sorry just let me read, taming power of the great का कार्ड भी इन्हीं एनर्जीज को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि थोड़ा सा you know आपको आउट ऑफ द वे जाना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको डिसिप्लिन तरीके से चीज़ों को करना पड़ेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को कैजुअली लेंगे, और देखिए इस हिसाब से अगर हम देखें तो प्लेफुलनेस का कार्ड कहता है हो सकता है आप चीज़ों को बहुत कैजुअली ले रहे हैं, एक्स्ट्रा एफर्ट करने की ज़रूरत है, आप नहीं कर पा रहे हैं या नहीं कर रहे हैं फॉर what ever reason. हो सकता है आपका रीज़न बड़ा जस्टिफाइड भी हो, बट जब तक आप एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करेंगे आपको वो आपका गोल, आपका मकसद नहीं आप अचीव कर पाएंगे। और यहाँ पर देखिए द फेट्स का कार्ड कहता है कितनी बारी ना हम बस चीज़ों को छोड़ देते हैं, हमें लगता है यार किस्मत में होगा तो मिल जाएगा, अगर होना होगा तो मिल जाएगा। और ऐसा जब हम कर रहे होते हैं ना, हम बहुत सारी चीज़ों को अचीव कर सकते हैं लेकिन नहीं कर पाते हैं। देखिए डेस्टिनी बहुत बड़ा एक रोल प्ले करती है, मैं डिनाई नहीं करूँगी, बट कर्म का भी अपना एक महत्व होता है।
इसीलिए शायद गीता में लिखा भी हुआ है, कर्म करें फल की इच्छा ना करें, क्योंकि कर्म करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हम सिर्फ डेस्टिनी या फिर किस्मत पे चीज़ों को छोड़ दें और बिल्कुल हम एक्शन इनिशिएटिव नहीं लें तो हम नहीं उन चीज़ों को अचीव कर पाएंगे। अगर किसी चीज़ की चाह है, अगर किसी चीज़ की डिज़ायर है, तो उस डायरेक्शन में हमने अपना कर्म करना है, हमने अपना एक्शन लेना है, फिर मिले या ना मिले फिर वो Universe की मर्ज़ी है। और कितनी बारी हमें इमीडिएट एक रिज़ल्ट नहीं मिलता है, इमीडिएट एक आउटकम नहीं मिलता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में हमें उसका ज़रूर बेनिफिट मिलता है, उसका कुछ ना कुछ रेलेवेंस ज़रूर होता है। तो सिर्फ किस्मत पे ना चीज़ों को छोड़ें। एंड यहाँ पे ब्रीथ का कार्ड कहता है टेंशन बिल्कुल ना लें, बहुत you know जैसे बोलते हैं ना कि लाइट एंड इजी अपने आप को रखते हुए, रिलैक्स्ड स्टेट ऑफ माइंड में रहते हुए एक्शन इनिशिएटिव्स लें, क्योंकि मोस्ट ऑफ the times जब हम बहुत एक टेंशन लेते हैं, बहुत एक स्ट्रेस लेते हैं, तब हम अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी यहाँ पर ये कार्ड अगर आपको कह रहे हैं कि डिफ़िकल्ट हो सकता है या फिर चैलेंजेस हो सकते हैं, और अगर ऐसा सुन के हम बड़ा टेंशन और स्ट्रेस में आ जाएं, तो फिर अगर हम बीस की स्पीड, बीस तो नहीं मतलब अगर मैं पाँच सौ की स्पीड पे भाग सकती हूँ तो मैं उतना स्पीड से नहीं भाग पाऊँगी, मैं शायद दो सौ ढाई सौ की ही स्पीड से भाग पाऊँगी। क्योंकि अगर देखिए जाहिर सी बात है मेरे ऊपर वजन है, मेरे ऊपर वेट है, तो मेरी भागने की स्पीड तो कम होगी ही होगी। मैं अपना फुल पोटेंशियल तभी यूटिलाइज़ कर पाऊँगी, मैं अपनी एक पूरी अच्छी तरीके से स्पीड में तभी भाग पाऊँगी जब मैं बहुत लाइट एंड ईजी हूँ। तो चैलेंजेस हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हम परेशान हो जाएं, हम टेंशन स्ट्रेस लेना शुरू कर दें। चैलेंजेस हैं तो हमने खुद को यही कहना है कि भाई हम अपना कर्म करेंगे और Universe पे छोड़ देंगे, होना होगा होगा, नहीं होना होगा नहीं होगा। तो इस तरीके की एनर्जीज़ में आप रहें। ब्लेस्ड का कार्ड कहता है कि अगेन एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहें, Universe आपको सपोर्ट कर रहा है, Universe बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपके ऊपर शावर कर रहा है। I don't know आप कितना देख पा रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप देख पा रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप नहीं देख पा रहे हैं। और स्पेशली जब हम उन चीज़ों पे फोकस कर रहे होते हैं ना जो हमारी लाइफ में हमारे हिसाब से नहीं चल रही होती हैं, तो हम अपनी ब्लेसिंग्स को नहीं देख पा रहे होते हैं। तो अपनी ब्लेसिंग्स को ज़रूर देखें कि Universe ने कितनी सारी ब्लेसिंग्स आपको दी हुई हैं। और दूसरा इसका Message ये भी है कि आप आगे बढ़ें, Universe आपको ज़रूर सपोर्ट करेंगे, Universe बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपके ऊपर शॉवर करेंगे। And message in the bottle का कार्ड कहता है इनफैक्ट you know जो भी आपके गाइडिंग एंजल्स हैं, Universe है, वो आपसे कनेक्ट करके बहुत सारे आपको मैसेजेस देना चाह रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि हर कदम पे, हर स्टेप पे आपको गाइड कर रहे हैं। और हमेशा ही हमारे स्पिरिट गाइड्स हैं, जिन God को हम मानते हैं, वो हमसे कनेक्ट कर रहे होते हैं, लेकिन हम अपनी उलझनों में इतने उलझे होते हैं या फिर हम एक इतने नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में होते हैं या हम पहले ही हार मान लेते हैं, हमें लगता है ये तो पॉसिबल ही नहीं है, हम उसके लिए एफर्ट ही नहीं करते हैं, तो हम वो मैसेजेस को भी नहीं देख पाते हैं और हम जो हमें एक्शन इनिशिएटिव्स लेने होते हैं उनको भी नहीं लेते हैं। जो Universe की तरफ से हमें साइंस मिल रहे होते हैं, अगेन कहूँगी उनको नहीं देख पाते हैं। तो यहाँ पे Message इन द बॉटल का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि Universe आपसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, जिन God को आप मानते हैं वो आपसे कम्युनिकेट कर रहे हैं। अब देखिए Universe के मैसेजेस किसी भी फॉर्म में मिल सकते हैं। कितनी बारी होता है ना, हम कोई मूवी देख रहे होते हैं, उसका डायलॉग एकदम से हमें टच करता है और हमें लगता है कि ये तो जो सवाल बहुत टाइम से हमारे मन में चल रहा था उसका जवाब है। कई बारी हम किसी बैनर पे कुछ लिखा हुआ देखते हैं और हमें लगता है कि अरे ये तो कहीं जो उलझन हमारे माइंड में चल रही है उसी का ही एक जवाब तो नहीं है। कभी हम किसी से ऐसे ही बात कर रहे होते हैं और बहुत हमें एक हमारी जो भी इश्यूज़ होते हैं उनका सोल्यूशन मिल जाता है। तो यहाँ पर Message इन द बॉटल का कार्ड यही कह रहा है कि थोड़ा सा अगर आप अवेयरनेस में रहेंगे कि भाई आपके स्पिरिट गाइड्स, जिन God को आप मानते हैं, Universe आपसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो आप उनके मैसेजेस को भी देख पाएंगे। हर कदम पे आपको Universe की तरफ से एक डायरेक्शन मिलेगी और अगर आप इसको फॉलो करके आगे बढ़ेंगे तो आप राइट ट्रैक पे जा पाएंगे, जो आपके लिए बेस्ट है उसको आप अचीव कर पाएंगे। मैंने ये नहीं कहा कि जो आप सोच रहे हैं, हो सकता है आप उसको भी अचीव कर लें अगर वो आपके लिए बेस्ट है, और अगर नहीं है तो Universe आपको उस डायरेक्शन में लेकर जाएंगे जो आपके लिए बेस्ट है और आप अपनी फ्यूचर लाइफ को, करंट लाइफ को भी और बेहतर कर पाएंगे। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।